प्रणाम गुरुदेव। गुरुदेव, प्रश्न उठते रहते हैं पर आपके पास पहुँचते पहुँचते एक एक करके ख़त्म हो जाते हैं। गुरुदेव, अभी एक प्रश्न आया, वायरस की वजह से भय का वातावरण बना हुआ है। गुरुदेव, इससे कैसे बचा जाए, कृपया मार्गदर्शन करें। मिलती है बड़े भाग्य से गुरु संग की ये घड़ी, सफल हुई है जिंदगी जब नजर गुरु की पड़ी। प्रणाम गुरुदेव।
सुमित्रा जी, आपने बड़ी महत्वपूर्ण बात कही है कि प्रश्न आपके भीतर उठते हैं, लेकिन मेरे पास तक पहुंचते पहुंचते समाप्त हो जाते। ये बड़ी शुभ घड़ी है, बड़े शुभ संकेत हैं। वास्तव में सदगुरु का कार्य प्रश्नों का उत्तर देना नहीं है। सदगुरु का कार्य प्रश्नों का उत्तर देखकर प्रश्नों को समाप्त कर देना है। और ये बहुत ही शुभ संकेत है कि प्रश्न उठते हैं, मेरे पास तक पहुंचते हैं और आपके प्रश्न समाप्त होने लगे हैं। इसके लिए आप बधाई के पात्र हैं। दूसरी बात आपने कही है कि इस महामारी के महासंकट में भय का भाव भर पैदा हो गया है, भय का वातावरण पैदा हो गया है। निश्चित रूप से सुमित्रा जी, महामारी का भय महामारी से भी ज़्यादा खतरनाक है। इसके पहले कि मनुष्य महामारी की बीमारी से मरे, महामारी का भय उसे मार देता है और मनुष्य का जीवन जिंदा लाश बन जाता है। भले ही उसकी मौत बाद में हो, लेकिन अगर वो मरा मरा जीने लगता है तो उसका जीवन जीने से भी ज़्यादा बदतर हो जाता है। लेकिन अब प्रश्न उठता है कि इस महामारी के भय से मुक्त कैसे हुआ जाए। इस संबंध में मैं संबुद्ध सदगुरुओं की समझ का सार आपसे कहना चाहता हूं। इस पृथ्वी के सभी मनस्विदों द्वारा किए गए प्रयोगों और शोधों के निष्कर्ष आपको बताना चाहता हूं। उनका कहना है कि मनुष्य को जिन जिन चीजों को लेकर भय होता है, उनमें से निन्यानवे प्रतिशत भय ऐसे होते हैं जो जिंदगी में कभी प्रकट नहीं होते, कभी साकार नहीं होते, लेकिन चूंकि उनका भय हो जाता है इसलिए वे मनुष्य की जिंदगी को नरक बना देते हैं। इसलिए केवल एक परसेंट ही संभावना है कि कोई भी भय वास्तव में प्रकट हो, वास्तव में साकार हो। निन्यानवे प्रतिशत तो वो भय आपका साकार होने वाला ही नहीं है।
इसलिए बुद्धिमानी समझदारी इस बात में है कि ये मानकर कि वो भय साकार होने वाला नहीं है, उसको तत्क्षण ड्रॉप कर देना है, उसको भुला देना है, उससे मुक्त हो जाना है। और जहां तक एक प्रतिशत संभावना है उसके होने की, उस संबंध में आपसे कहना चाहता हूं कि उसके लिए आपको सदैव सर्व स्वीकार का भाव रखना चाहिए, क्योंकि सर्व स्वीकार के भाव में होना ही अध्यात्म का प्राण है। सर्व स्वीकार के भाव में होना ही वास्तव में परमात्मा के चरणों में सबसे बड़ी प्रार्थना है। इसीलिए सदगुरु नानक कहते हैं, जो तुधि भावे साई भली कार, यानी प्रभु जो तुमको मंजूर हो वही मुझे स्वीकार्य है। जीसस कहते हैं, let thy will be done, प्रभु तेरी मर्जी पूरी हो। और सबसे महत्वपूर्ण बात मैं आपसे कहना चाहता हूं, अगर आपके भीतर उस एक प्रतिशत के लिए सर्व स्वीकार का, टोटल एक्सेप्टेंस का भाव आ जाता है, तो वो घटना नहीं घटती है जो आपको भयभीत करती है। वैसी घटना घटती है जैसा आप चाहते हैं। यानी भय से संबंधित घटना कभी घट नहीं सकती है, ये उसका स्वाभाविक परिणाम है। तो भय से मुक्त होने के लिए ये सबसे महत्वपूर्ण औषधि है। इसीलिए कहा गया है, cross the bridges when they come. अरे जब पुल आए तो पुल पार करने की चिंता पकड़नी चाहिए। अभी से उसकी संभावनाओं के खतरों में नहीं डूब जाना चाहिए। ये तो मनुष्य की समझदारी का सार है। और अंतिम बात मैं आपसे कहना चाहता हूं, अगर आपको मेरी बातों में पूरा पूरा भरोसा हो गया, जो कि मैं जानता हूं आपकी श्रद्धा, आपकी श्रद्धा की गहनता को देखते हुए कि आपके प्राणों में गहन श्रद्धा है मेरे प्रति, तो आप समझ लेना आप इस भय से पूरी तरह मुक्त हैं। और जो मुझे सुन रहे हैं भरोसा करके इस भय से मुक्त हो जाते हैं, तो मैं वचन देता हूं महामारी उन्हें खरोच तक नहीं लगा सकती। और भरोसा करने वालों के लिए ये मेरे गुरु का दिया हुआ वचन है, मेरा वचन परमात्मा का वचन हो जाता है। बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत आशीर्वाद।